SAMARTH CLASSES में सभी का एक बार स्वागत है। दोस्तों, बहुत खुशी की बात है कि झारखंड सरकार ने 2022 के नियुक्तियों के लिए कैलेंडर जारी कर दिया है। जी हाँ, राज्य सरकार ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को 4500 पदों पर नियुक्ति की अनुशंसा कर दी है। याद रखिए, टोटल 4500 पदों पर इस वर्ष नियुक्ति होगी। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे इसमें से कौन-कौन सी नियुक्तियां हैं। तो 1305 पदों की नियुक्ति का विज्ञापन जारी हो चुका है। 1305 पदों के नियुक्ति का विज्ञापन जारी हो गया। बाकी जो पद बच रहे हैं उसका विज्ञापन जल्द ही जारी होगा। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से विज्ञापन आने वाले हैं और कौन-कौन से विज्ञापन आ चुके हैं। इसके बारे में हम लोग देखते हैं ध्यान से, कौन-कौन से विज्ञापन आने वाले हैं और कौन-कौन से विज्ञापन आ चुके हैं। तो सबसे पहला है वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा। वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा ये पहला है। ठीक है, ये परीक्षा जो होगी फरवरी के पहले सप्ताह में होगी और रिजल्ट भी उसी माह में अंतिम हफ्ते में निकाला जाएगा, यानी फरवरी में ही इसका काम जेएसएससी कंप्लीट कर देंगे। इसमें कुल कितने पद हैं? तो कुल तिरसठ पद हैं। इसका फॉर्म भरा जा रहा है। ठीक है, दूसरे नंबर पर क्या है? दूसरे नंबर पर है सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। जी हाँ, इसका फॉर्म जो है अभी भरा जा रहा है। कितने पद हैं इसमें? तो इसमें कुल नौ सौ सत्तावन पद हैं, नाइन फाइव सेवन सीट हैं। इसकी फॉर्म भरी जा रही है और जेएसएससी का कहना है कि इसकी परीक्षा जो होगी अप्रैल के पहले सप्ताह में होगी और जून में रिजल्ट आएगा, यानी जेएसएससी जो है बहुत जल्द परीक्षा लेने वाली है, इसलिए आप लोग सभी तैयारी में लगे रहें। तीसरा नंबर है डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। जी हाँ, इसकी भी फॉर्म भरी जा रही है। इसकी परीक्षा जो है अप्रैल के अंतिम सप्ताह में होगी और नतीजा आएंगे जुलाई में। ठीक है, इसमें कितने सीट हैं? इसमें टू एट फाइव सीट है, दो सौ पचासी सीट हैं इसमें। ये तीनों के फॉर्म तो भरे जा रहे हैं। अब देखते हैं आगे कौन सा फॉर्म आने वाला है। तो बहुत ही खुशी की बात है कि फरवरी में इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन फरवरी के दूसरे सप्ताह में, फरवरी के दूसरे यानी दस से बारह तारीख तक इसका फॉर्म जो है आ जाएंगे और इसकी परीक्षा जो होगी मई के दूसरे सप्ताह में होगी, यानी सारा एग्जाम मई में होगा और रिजल्ट अगस्त में जारी होंगे। ठीक है, इसके रिजल्ट जा, जारी होंगे अगस्त में जारी होंगे। ये इंटर स्तरीय है, क्लर्क वगैरह का पोस्ट इसमें रहता है, लेकिन इसमें कितने सीट हैं अभी ये क्लियर नहीं हुआ है। इसके बाद देखते हैं तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। इसके भी फॉर्म जो हैं फरवरी में आएंगे, फरवरी में विज्ञापन आएंगे, परीक्षा मई के तीसरे सप्ताह में और रिजल्ट अगस्त में, ठीक है। फिर है हम लोगों का एक मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा, मतलब झारखंड कांस्टेबल वगैरह का फॉर्म इसी में रहेगा, मैट्रिक स्तरीय में। इसका मार्च जो है दोस्तों, मार्च में आएगा इसका फॉर्म, यानी इसके विज्ञापन मार्च में आएंगे और परीक्षा मई में, मतलब मात्र आपको दो महीने से भी कम का समय मिलेगा तैयारी का। इसलिए हमारा कहना है कि अभी से आप लोग तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि इसके विज्ञापन जो है मार्च में आएंगे और परीक्षा मई में ही होंगे, इसलिए वेट नहीं करना है और रिजल्ट अगस्त में आएंगे। सबसे पहले आप लोगों को फटाफट अपना डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेना है, जाति, आय, आवासीय कंप्लीट रखना है ताकि फॉर्म भरने में दिक्कत ना हो, ठीक है। इसके बाद लास्ट है इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा, एक और फॉर्म आएंगे इंटर लेवल का, इसका विज्ञापन फिर मार्च में आएंगे और इसकी परीक्षा जो होगी जून में होगी और रिजल्ट सितंबर में आएंगे। यानी हम लोग सब देख रहे हैं कि एग्जाम जो है मई से जून के बीच सारे एग्जाम हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए इसकी तैयारी आप लोग अभी से ही शुरू कर दें और अपने डॉक्यूमेंट्स की भी तैयारी रखें ताकि परीक्षा में दिक्कत ना हो, ठीक है। आगे फिर और हम लोग नोटिस देखेंगे। Thank you.